हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने educational YouTube channel SKD zone में। हम लोग पढ़ रहे हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन यानी मानव जनन। इस चैप्टर के अंतर्गत पिछले वीडियो में हम लोगों ने स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म यानी शुक्राणु की संरचना को डिटेल में डिस्कस किया था। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ आई बटन पे मिल जाएगा, वहां जाकर के आप उसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Oogenesis यानी अंडजनन को। देखिए, ये जो Oogenesis प्रक्रिया है, ये प्रक्रिया स्पर्मेटोजेनेसिस की तुलना में काफ़ी अलग भी है और उसकी तुलना में काफ़ी जटिल भी है। लेकिन घबराइए नहीं, इस जटिल प्रक्रिया को भी हम लोग बहुत ही आसानी से समझ लेंगे, बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ठीक, तो चलिए बिना किसी देर के चलते हैं अपने क्लासरूम में और डिस्कस करते हैं Oogenesis यानी अंडजनन। Oogenesis यानी अंडजनन कहते किसे हैं? तो देखिए, सिंपल सा है कि मैच्योर फीमेल गैमेट यानी ovum के निर्माण की प्रक्रिया को ही Oogenesis यानी अंडजनन कहते हैं। शब्द से ही क्लियर है, Oogenesis, ऊ किसके लिए आया है? ovum के लिए, और जेनेसिस का मतलब होता है निर्माण होना। ठीक, तो एक लाइन में सीधा सा कह सकते हैं कि ovum के निर्माण की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? Oogenesis यानी अंडजनन। क्लियर है? अब क्या है कि इस प्रक्रिया की शुरुआत कब होती है? तो इस प्रक्रिया की शुरुआत एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान ही हो जाती है। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट यानी भ्रूणीय परिवर्धन या भ्रूणीय विकास के दौरान ही इस प्रक्रिया की Oogenesis की शुरुआत हो जाती है। इसको समझिए कि जब मादा शिशु अपने मां के गर्भ के अंदर ही रहती है, यानी एम्ब्रियो के ही रूप में अभी रहती है मादा शिशु, उसी समय उसके ओवरी में Oogenesis प्रक्रिया की शुरुआत हो जाती है। क्लियर? अब यहां पे यहां पे आपको बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा स्पर्मेटोजेनेसिस की तुलना में। स्पर्मेटोजेनेसिस कब शुरुआत हो रहा था? स्पर्म का बनना कब शुरू हो रहा था? प्यूबर्टी के समय, यौनारंभ के समय वो प्रक्रिया शुरू हो रही थी। ठीक, लेकिन यहां क्या है कि ये Oogenesis जो है, अंडजनन की प्रक्रिया, इसकी शुरुआत तभी हो जाती है जब अभी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हो रहा होता है मादा शिशु का। यानी मादा शिशु अपने मां के गर्भ के अंदर ही रहती है, अभी एम्ब्रियो के ही रूप में रहती है, उसी समय उस एम्ब्रियो के ओवरी में इस प्रक्रिया की शुरुआत हो जाती है। क्लियर? अब क्या है कि इस दौरान होता क्या है? तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान एम्ब्रियो की प्रत्येक ओवरी में लगभग दो मिलियन, दो मिलियन oogonia का निर्माण होता है। oogonia क्या है? ऐसे मिलता जुलता नाम वहां भी आया था स्पर्मेटोजेनेसिस में, वहां आया था क्या? स्पर्मेटोगोनिया। तो वो वो कोशिकाएं थीं जिनसे स्पर्म का निर्माण हो रहा था, ये वो कोशिकाएं हैं जिनसे ovum का निर्माण होगा। इनके अर्धसूत्री विभाजन यानी मियोसिस के फलस्वरूप ही ovum बनेंगे। यानी कि हम क्या कह सकते हैं कि ये oogonia जो है ये क्या है? ovum मदर सेल है, या कह सकते हैं फीमेल गैमेट मदर सेल है।
ठीक, तो इनका निर्माण यहां पे कब हो जा रहा है? जब एम्ब्रियो के रूप में है वो मादा शिशु, यानी मादा शिशु जब अपने मां के गर्भ के अंदर एम्ब्रियो के रूप में है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट अभी उसका चल ही रहा है, उसी समय उसके प्रत्येक ओवरी में दो मिलियन, बहुत बड़ी संख्या है, दो मिलियन की संख्या में ये oogonia का निर्माण हो जाता है। और यही वो कोशिकाएं हैं जिनसे अब ovum का निर्माण होगा मियोसिस के फलस्वरूप। ठीक, और एक अनोखी बात यह है कि इनका निर्माण जन्म के बाद नहीं होता है, यानी जब तक एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चल रहा होता है उस मादा शिशु का, तब तक उसके ओवरी में ये बन रहे होते हैं oogonia, लेकिन जब उसका जन्म हो जाता है तो जन्म के बाद oogonia का निर्माण नहीं होता है, यानी और oogonia नहीं बनते हैं। क्लियर है? तो यहां ये दो तीन पॉइंट ऐसे हैं जो बहुत बड़ा डिफरेंस आपको दिखाई दे रहे हैं, जिनसे किसकी तुलना में, स्पर्मेटोजेनेसिस से अगर हम तुलना करें इसकी, तो स्पर्मेटोजेनेसिस क्या था? प्यूबर्टी के समय हो रहा था, सारी प्रक्रिया प्यूबर्टी के समय ही शुरू हो रही थी, लेकिन यहां तभी शुरू हो जा रही है प्रक्रिया जब जो मादा शिशु है एम्ब्रियो के रूप में अपने मां के गर्भ के अंदर है तभी। क्लियर है? तो यहां तक समझिए। अब इस चीज को यहां इस ग्राफ द्वारा हम लोग समझते हैं। एक चीज दिमाग में रखिएगा कि इस प्रोसेस का एक्सप्लेनेशन अलग-अलग तरीके से अलग-अलग किताबों में दिया होगा, लेकिन हमको केवल NCERT को पकड़ के चलना है। बहुत सिंपल तरीके से आप इस डायग्राम द्वारा इस प्रक्रिया को समझ जाएंगे, बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए। क्लियर? तो देखिए इस चीज को हम यहां देखते हैं। तो देखिए ये जो कोशिकाएं दिख रही हैं यही क्या है, oogonia है। और दो मिलियन, दो मिलियन की संख्या जो इनकी हुई है ये कैसे हुई होगी? सेल डिवीजन, और कौन सा? माइटोसिस, यानी समसूत्री विभाजन जब होता है तो कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है, उनके गुणसूत्र में की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आता है। ठीक, ये स्पर्मेटोजेनेसिस में भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो इसीलिए ये लिखा गया है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान क्या हो रहा है कि मान लीजिए ये एक ऊगोनियम सेल है, इनसे डिवाइड हुआ दो, दो से चार, ऐसे विभाजन द्वारा यानी माइटोसिस बार बार होता रहता है और ये oogonia की संख्या बढ़ती रहती है, नए नए oogonia बनते रहते हैं। कब तक? जब तक एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चलता है तब तक, जन्म के बाद नहीं। ठीक, तो यानी ये सभी की सभी कोशिकाएं क्या हैं? ये सभी की सभी कोशिकाएं हैं oogonia. और ये जो जिस प्रोसेस द्वारा ये बढ़ रही हैं, ये बीच बीच में क्या हो रहा है, ये हो रहा है माइटोसिस। माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन से इनकी संख्या बढ़ रही है। और ये सभी कोशिकाएं जो दिख रही हैं ये क्या हैं? ये हैं oogonia, oogonia.
और ये कैसे सेल्स होंगे, कैसी कोशिकाएं होंगी, ये ये होंगी डिप्लॉयड यानी द्विगुणित। क्लियर। अब ये सभी के सभी oogonia बन गए। अब क्या होता है देखिए, जब oogonia निर्मित हो जाते हैं तो ये मियोसिस करना शुरू करते हैं, अर्धसूत्री विभाजन करना शुरू करते हैं। मियोसिस करना शुरू करते हैं, उस प्रक्रिया को समझने से पहले ये समझिए कि जब भी मियोसिस होगा तो कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। जो विभाजित कोशिकाएं बनती हैं नई, उनमें पहले वाले की तुलना में गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि जब भी मियोसिस होगा तो उसमें दो डिवीजन होते हैं। Spermatogenesis में इस बात को बताया गया था कि जब भी मियोसिस होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा, तो एक ही कोशिका दो बार बढ़ती है, जिसको मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकेंड कहते हैं। क्लियर। और गुणसूत्रों की संख्या जो आधी होती है उसमें कोशिकाओं में, वो वास्तव में मियोसिस फर्स्ट के ही दौरान हो जाती है। मियोसिस सेकेंड तो केवल माइटोसिस की ही तरह होता है, वहां भी ये बात बताई गई थी Spermatogenesis में। ठीक, तो अब क्या है कि ये oogonia बन गए हैं, निर्मित हो गए हैं, ये अब शुरू करते हैं मियोसिस करना और मियोसिस फर्स्ट को शुरू करते हैं। और क्या होता है कि मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में ही जो पहुंचते हैं त्यों ही ये प्रक्रिया अवरुद्ध हो जाती है, रुक जाती है अचानक से। ठीक, तो यानी अब ये देख रहे हैं ये क्या किए हैं, पोषक तत्वों को इकट्ठा किए हैं, वृद्धि किए हैं थोड़ा सा, और ये शुरू ही किए थे अभी मियोसिस फर्स्ट को, तभी प्रोफेज फर्स्ट में ही ये प्रक्रिया अचानक से रुक गई। और अब ये कोशिकाएं, ये कोशिकाएं जो प्रोफेज फर्स्ट तक चली गई हैं, उन कोशिकाओं को, उन oogonia को क्या कहेंगे, अब ऊसाइट कह देंगे। और कौन सा, प्राइमरी ऊसाइट, प्राथमिक ऊसाइट कह देंगे। तो यानी ये कोशिका जो दिख रही है ये हो जाएगी प्राइमरी ऊसाइट, प्राइमरी ऊसाइट। और ये भी कैसी कोशिका होगी, ये भी कोशिकाएं होंगी डिप्लॉयड यानी द्विगुणित, क्योंकि अभी मियोसिस कंप्लीट नहीं हुआ है। ठीक, और ये प्रक्रिया, ये प्रक्रिया कहाँ तक अवरुद्ध हुई है आकर के, ये प्रक्रिया यहाँ तक अवरुद्ध हुई है, कहाँ तक, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में आकर। तो लिख लेते हैं इस चीज को, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के दौरान अवरुद्ध, ये प्रक्रिया वहीं रुक जाती है अचानक से। हुआ क्या कि देखिए oogonia बने, वो अभी मियोसिस करना शुरू ही किए थे, तभी मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में ही अभी गए थे, अभी शुरू ही हुई थी प्रक्रिया, उसी समय प्रक्रिया अचानक से रुक गई और रुद्ध हो गई। और अब वहां तक जो कोशिकाएं पहुंच गई हैं, अब वो oogonia कोशिकाएं बन चुकी हैं क्या, प्राइमरी ऊसाइट, यानी अब उनको प्राइमरी ऊसाइट कहते हैं, और वो भी डिप्लॉयड ही होंगी। क्लियर है। अब यहां तक की प्रक्रिया देखिए, इतनी प्रक्रिया आपको थोड़ी सी मिलती जुलती लग रही होगी किससे, Spermatogenesis से, लेकिन असली अंतर आपको अब दिखेगा।
क्या होगा कि फॉलिकल्स, एक नई संरचनाएं आपको देखने को मिलेंगी। कैसे कैसे बनेंगी वो देखते हैं। आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देते रहिए। बहुत जटिल प्रक्रिया है ये मान रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग बहुत ही आसानी से इसको समझ लेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। ठीक, तो अब क्या है, ये प्राइमरी ऊसाइट जो बने बन चुके हैं और कहाँ रुक चुके हैं, मियोसिस फर्स्ट के मियोस प्रोफेज फर्स्ट में आकर के अवरुद्ध हो चुकी है प्रक्रिया। ये प्राइमरी ऊसाइट अब इनके चारों तरफ ग्रेनुलोसा सेल्स यानी कणिकामय कोशिकाओं का घेरा बन जाता है और ये बन जाती हैं primary follicle. ठीक, तो इस चीज को हम लोग यहाँ इधर समझ सकते हैं कि देखिए ये प्राइमरी ऊसाइट है, इसके चारों तरफ ग्रेनुलोसा सेल्स यानी कणिकामय कोशिकाओं का घेरा बन जाता है और यही अब कहलाने लगती है संरचना primary follicle. ठीक, तो बनाते हैं इधर, ये कुछ ऐसे ग्रेनुलोसा सेल्स चारों तरफ से घेर लेंगे इसको, और ये बीच में क्या है, ये है प्राइमरी ऊसाइट। ठीक, ये कुछ ऐसे। ठीक, यानी ये पूरी संरचना अब क्या कही जाएगी, ये है primary follicle. ये जो बीच में है ये क्या है, प्राइमरी ऊसाइट, जो चारों तरफ से ग्रेनुलोसा सेल से घिर चुकी है। तो इसका नामकरण कर देते हैं primary follicle. ये संरचना अभी क्या है, primary follicle है। और इसके अंदर इसके अंदर ये जो संरचना दिख रही है ये क्या है, ये वास्तव में प्राइमरी ऊसाइट ही है। ऐसे क्लियर, सिंपल ही है। अब क्या है देखिए, ये primary follicle अब वैसे ही बनी रहती है संरचना वहां, और इसी अवस्था में होता क्या है, बर्थ हो जाता है, जन्म हो जाता है उस मादा शिशु का। ठीक, यानी यहां तक अवस्था पहुंची रहती है और इसी अवस्था में ही जन्म हो जाता है। तो यहां हम लिख सकते हैं कि यहां इस स्टेज तक क्या हो गया, जन्म हो गया, यानी बर्थ हो गया, बर्थ यानी इसी अवस्था में मादा शिशु का जन्म हो जाता है। किस अवस्था में, जब ये प्रक्रिया कहाँ रुकी हुई है, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में प्राइमरी ऊसाइट बने हुए हैं और चारों तरफ से लेयर लग गया, लेयर बन गया है किसका, ग्रेनुलोसा सेल्स का, और वो बन गई है संरचना क्या, primary follicle. Primary follicle संरचना तक ही ये प्रक्रिया प्रक्रिया रुकी हुई है, मतलब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान, और उसी समय जन्म हो जाता है मादा शिशु का। ठीक, यानी यही प्रक्रिया वो रुकी हुई है। और ये ये क्या है, ये हैं ग्रेनुलोसा सेल्स।
ठीक, अब क्या है कि ये primary follicle जो हैं इनकी संख्या में जन्म से लेकर के प्यूबर्टी तक भारी मात्रा में गिरावट आती है, ये डीजनरेट होते हैं काफी मात्रा में। देखिए एक चीज समझिए कि जन्म से लेकर के प्यूबर्टी तक इसमें तो कोई चेंज नहीं होना है, प्राइमरी ऊसाइट वैसे ही रहता है, इसी अवस्था में रुका रहता है, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेस फर्स्ट में ही वही प्रक्रिया रुकी रहती है। होता क्या है कि ये उल्टा होता है कि primary follicle जो बने हैं ये डीजनरेट करना शुरू करते हैं और जन्म से लेकर के यौनारंभ यानी प्यूबर्टी आने तक ये primary follicle अत्यधिक मात्रा में डीजनरेट हो गए रहते हैं और प्यूबर्टी आते आते इनकी संख्या, primary follicle की संख्या मात्र साठ हजार से अस्सी हजार ही बची रहती है। यानी कि यहां लिख सकते हैं प्यूबर्टी तक यानी यौनारंभ तक कितनी बचती है इनकी संख्या primary follicle की, साठ हजार से अस्सी हजार। क्लियर। अब प्यूबर्टी जब आती है, यौनारंभ जब शुरू होता है, तब इन ग्रेनुलोसा सेल्स की संख्या बढ़ती है, परतें बढ़ती हैं इसके चारों तरफ, और यह primary follicle अब कन्वर्ट हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है secondary follicle में। तो उस संरचना को यहाँ बनाते हैं, उसके बाद ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये कुछ ऐसे, ठीक। और एक और परिवर्तन आता है, देखिए ग्रेनुलोसा सेल्स की परतें तो बढ़ी ही हैं, एक और परिवर्तन आता है कि सबसे बाहर की ओर एक और लेयर उत्पन्न हो जाता है जिसको कहते हैं थीका, तो उसको भी बना लेते हैं, ये कुछ ऐसे, ठीक। तो ये वास्तव में क्या है, ये जो हरे कलर से बनाई गई हैं ये है ग्रेनुलोसा सेल्स, इनकी संख्या बढ़ गई है, परतें बढ़ गई हैं, और बाहर की तरफ एक जो और लेयर उत्पन्न हो गया है उसको नाम दे देते हैं थीका, यानी कि ये जो परत है ये है क्या, थीका, थीका, ठीक। और अभी ये जो संरचना अब बन गई है ये अब कहलाएगी संरचना क्या, secondary follicle, secondary follicle, ठीक। क्या अंतर है प्राइमरी और secondary follicle में? सिंपल सा है कि ग्रेनुलोसा सेल्स की परतें बढ़ गई हैं और बाहर की तरफ एक और लेयर उत्पन्न हो गया जिसका नाम है थीका। क्लियर। लेकिन हाँ, ये अंदर जो संरचना दिख रही ना, ये अभी भी प्राइमरी ऊसाइट ही है, ठीक। अब क्या होता है, और एक चीज और कि ये शुरू कब हुआ है ये प्रक्रिया, ये यहाँ तक प्रक्रिया तो मान सकते हैं इधर चाइल्डहुड के दौरान था, मतलब बचपन के दौरान ये सब प्रक्रिया थी, जिस समय क्या हो रहा था कि primary follicle में डीजनरेट हो रहे थे primary follicle, उनकी संख्या में कमी आ रही थी, लेकिन ज्यों ही प्यूबर्टी आया त्यों ही ये secondary follicle में बदल गए और परिवर्तन क्या हुआ कि ग्रेनुलोसा सेल्स की परतें बढ़ गईं, एक और लेयर आ गया थीका, अब उसे कह देंगे क्या, secondary follicle, ठीक। अब क्या है देखिए, अब फिर से इनमें परिवर्तन आएगा, जो ग्रेनुलोसा सेल्स हैं उनकी परतें और बढ़ेंगी और साथ ही साथ इनके बीच में एक कैविटी बन जाएगी जिसको एंट्रम नाम देंगे अभी। और जो थीका है, जो थीका लेयर, ये दो लेयर में डिफ्रेंशिएट कर जाएगा, दो लेयर में बट जाएगा, जिसको बाहरी लेयर को कहेंगे थीका एक्सटर्ना और अंदर वाले लेयर को कहेंगे थीका इंटरना। तो ये थोड़े से नए नए नाम हैं, इसको पहले बना लेते हैं, सारी चीज़ें क्लियरली समझ में आ जाएंगी। ये कुछ ऐसे। तो देखिए अभी संरचना पूरी नहीं हुई है। ये बाहर का जो है सबसे बाहर की तरफ वो हो जाएगा थीका एक्सटर्ना और उसके अंदर जो ब्लू कलर से बनाया गया है एक, वो हो गया थीका इंटरना। ठीक, तो पहले इसको लिख लेते हैं नाम इसका। ये बाहर का हो जाएगा थीका एक्सटर्ना और अंदर का ये हो जाएगा थीका इंटरना। सिंपल ही है। थीका जो है, थीका लेयर यहाँ बना था secondary follicle में, वो दो परतों में विभेदित हो गया, बंट गया। तो बाहर वाला जो हो गया वो थीका एक्सटर्ना, थीका एक्सटर्ना, और अंदर का जो है, अंदर का ये ब्लू कलर से बनाया गया है वो हो गया थीका इंटरना। और क्या हुआ कि ये जो ग्रेनुलोसा सेल्स थे उनकी परतें बढ़ी और बीच में एक कैविटी आ गई है। इस कैविटी, इस खाली जगह को कहते हैं एंट्रम, एंट्रम। ठीक, ये खाली जगह, ये कैविटी जो बन गई है वो है एंट्रम। ठीक, और अब ये संरचना, अब ये संरचना कहलाती है tertiary follicle. पहले इसका नाम लिख लेते हैं, उसके बाद कुछ और भी परिवर्तन अभी इसके अंदर होता है वो देखेंगे। तो ये हो जाएगा tertiary follicle, tertiary follicle. ठीक, यानी यहां से secondary follicle से जो संरचना परिवर्तित हो गई अभी ये, ये है।
क्लियर? अब क्या और परिवर्तन होगा वो समझिए। प्यूबर्टी आ चुकी है, उसके बाद ही secondary follicle से tertiary follicle अभी बना है। पहले क्या था, प्यूबर्टी के पहले primary follicle, प्यूबर्टी आई तो secondary follicle, secondary follicle से फिर से अब tertiary follicle. Tertiary follicle में अभी लेयर की बात हुई। अब प्रश्न ये उठता है कि अब तक भी क्या ये प्रक्रिया यहीं पर रुकी रहेगी, यानी प्राइमरी oocyte ही रहेगा? तो नहीं। अब ध्यान से समझिए, यही वो स्थिति है, यानी tertiary follicle ही वो संरचना है जहां पर ये जो primary follicle, ये प्राइमरी oocyte जो था वो अब परिवर्तित हो जाता है सेकेंडरी oocyte में, यानी अब हमको यहां पे आना पड़ेगा थोड़े समय के लिए। बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखिए, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। अभी हम लोग फिर से रिवीजन भी करेंगे छोटा सा। क्या है कि यहाँ पे जो प्रक्रिया रुकी थी, कहाँ पे, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के दौरान ये प्रक्रिया रुकी थी, यानी प्राइमरी oocyte अभी था वहीं पे, वो प्रक्रिया यहाँ तक तो होती है, लेकिन ज्यों ही tertiary follicle बन जाता है, यानी कि ये अभी अब इसके अंदर रहता है tertiary follicle के, उसी समय ये प्रक्रिया संपन्न हो जाती है। यानी कौन सी, मियोसिस फर्स्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है और यह जो प्राइमरी oocyte है ये बढ़ जाता है दो कोशिकाओं में, और एक बनता है फर्स्ट पोलर बॉडी और दूसरा बनता है सेकेंडरी oocyte. तो पहले उसको लिखते हैं, यानी कि यहाँ पे ये जो प्रक्रिया कंप्लीट हुई, यहाँ लिख सकते हैं कि ये प्यूबर्टी पे कंप्लीट हुई, यानी यौनारंभ पे, प्यूबर्टी पर यह प्रक्रिया कंप्लीट होती है, जिसके फलस्वरूप एक बनता है ये, इसका नाम लिख देंगे क्या, ये है सेकेंडरी oocyte, सेकेंडरी oocyte. ठीक, ये जो संरचना बनी। और अब एक चीज देख रहे हैं कि एक छोटी सी संरचना और बनी है, इसको कहते हैं first polar body, first polar body, ये जो छोटी सी कोशिका। ठीक, अब एक चीज आप ये देख के समझ सकते हैं कि ये जो मियोसिस फर्स्ट के फलस्वरूप ये दोनों कोशिकाएं बनी है ना, जिसको एक को हम नाम दे रहे हैं क्या, सेकेंडरी oocyte, और दूसरे को फर्स्ट पोलर बॉडी। यह जो डिवीजन हुआ है मियोसिस फर्स्ट, यह एक अनइक्वल डिवीजन है। अनइक्वल डिवीजन मतलब क्या कि देख रहे हैं जिससे एक बड़ी कोशिका और एक छोटी कोशिका बनी है, जो कोशिका द्रव्य है वो दो बराबर भागों में नहीं बटा है। तो जो बड़ी कोशिका बनी है उसको क्या नाम दिए हैं, सेकेंडरी oocyte, और छोटी कोशिका का नाम दिए हैं क्या, फर्स्ट पोलर बॉडी। और ये दोनों कैसे होंगे, हेप्लॉयड होंगे, हेप्लॉयड होंगे। क्यों? क्योंकि अभी बताया गया है कि मियोसिस फर्स्ट के ही दौरान, मियोसिस फर्स्ट के ही दौरान गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है।
ठीक, यहां तक क्लियर है। और अब देखिए ये संरचना जो सेकेंडरी oocyte है ये कहां बन रही है, इसके अंदर, tertiary follicle के अंदर ही ये विभाजन कंप्लीट हुआ है अभी। तो tertiary follicle के अंदर ही ये सेकेंडरी oocyte बनेगा और पोलर बॉडी भी बनेगा। पोलर बॉडी को यहाँ नहीं बना है क्योंकि वो मतलब कि ह्यूमन के मामले में क्या होता है कि कुछ समय बाद डीजनरेट कर जाता है या उसको बनाने की आवश्यकता वहाँ है भी नहीं। जो मेन संरचना है वो यहाँ है सेकेंडरी oocyte, तो इसको बना लेते हैं। यानी कि ये जो संरचना दिख रही है ये क्या है, सेकेंडरी oocyte है। ये ऐसे सेकेंडरी oocyte किसके अंदर, tertiary follicle के अंदर। ठीक, अब एक चीज समझिए कि जब ये सेकेंडरी oocyte बन जाता है tertiary follicle के अंदर, तो यह सेकेंडरी oocyte अपने चारों ओर एक और लेयर संश्लेषित कर लेता है, एक और लेयर निर्मित कर लेता है, और उस लेयर का नाम है जोना पेलुसिडा। तो उसको बना लेते हैं, ये कुछ ऐसे। ठीक, तो इसको इसका नामकरण कर देते हैं, ये क्या है, जोना पेलुसिडा। जोना पेलुसिडा कौन सा आवरण है, ये है सेकेंडरी oocyte, और इसके चारों तरफ जो एक और आवरण इस सेकेंडरी oocyte ने निर्मित कर लिया है वही है जोना पेलुसिडा। और किसके अंदर है, tertiary follicle के अंदर। और एक चीज और कि ये जोना पेलुसिडा जो है एक नॉन सेलुलर लेयर है, कोशिकाओं से मिलकर नहीं बना है, बल्कि एक जेली लाइक पदार्थ है जो कि चारों तरफ इसके संश्लेषित हो गया। किसके चारों तरफ, सेकेंडरी oocyte के चारों तरफ। किसके अंदर, tertiary follicle के अंदर। क्लियर है। अब क्या है, tertiary follicle में कुछ और परिवर्तन आते हैं और ये अंततः बदल जाता है परिपक्व फॉलिकल में, मैच्योर फॉलिकल में, जिसको graafian follicle कहते हैं। तो यानी कि अब ये संरचना इसमें बदलेगी, उसको बना लेते हैं, उसके बाद आगे की प्रक्रिया देखेंगे।
तो ये है मैच्योर फॉलिकल या graafian follicle यानी tertiary follicle अब परिवर्तित हो चुका है किसमें, मैच्योर फॉलिकल या graafian follicle में। ये कुछ ऐसे, क्लियर है। अब देखिए क्या है कि graafian follicle, हाँ इसका नाम लिख लेते हैं पहले, graafian follicle, क्लियर। अब देखिए क्या है, जब graafian follicle का निर्माण हो जाता है उसके बाद ये सेकेंडरी ऊसाइट जो इसके अंदर था अब बाहर निकलता है उससे, और इस क्रिया को कहते हैं ओव्यूलेशन यानी अंडोत्सर्ग। यानी देख सकते हैं, यहाँ देख रहे हैं ना कि यहाँ अंदर था, अभी ये बाहर निकल रहा है, बाहर निकल रहा है, तो ये अभी अपने तो बाहर निकल ही रहा है, साथ में इसके साथ जो इसका लेयर था जोना पेलुसीडा और साथ में कुछ ग्रेनुलोसा सेल्स के लेयर वो भी बाहर निकल रहे हैं। यानी ये प्रक्रिया जो हो रही है इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या है ये, ये है ओव्यूलेशन यानी अंडोत्सर्ग। तो यहाँ लिख लेते हैं ओव्यूलेशन यानी अंडोत्सर्ग, ठीक। तो हम सीधा सा अगर पूछ दे कि ओव्यूलेशन या अंडोत्सर्ग किसे कहते हैं तो सिंपल सा है कि graafian follicle के अंदर से सेकेंडरी oocyte का बाहर निकलना, इसी क्रिया को कहते हैं ओव्यूलेशन यानी अंडोत्सर्ग, जो हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कब, मेंस्ट्रुअल साइकिल में। तो ये चीज़ें जो अभी है ना, यहाँ समझ के चलिए कि 50% मेंस्ट्रुअल साइकिल हम लोगों ने समझ लिया है, क्योंकि oogenesis और मेंस्ट्रुअल साइकिल ये दोनों साथ में चलने वाली प्रक्रियाएं हैं, इसलिए ये सारी चीज़ों को बताया गया यहाँ पे, ठीक। आसान है, बस ज़रूरत यह है कि थोड़ा सा ध्यान से लगा करके इसको देखिए, समझिए, ठीक। तो अब क्या है, प्रक्रिया कहाँ तक आई कि graafian follicle में से ये सेकेंडरी oocyte बाहर निकले, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो संरचना है सेकेंडरी oocyte अभी ये बाहर आ जाता है graafian follicle से, यानी ये भी सेकेंडरी oocyte है और ये भी सेकेंडरी oocyte है और ये तो सेकेंडरी oocyte है। ये oogenesis में हम लोग देख रहे हैं और ये जब फॉलिकल के अंदर है तब हम लोग देख रहे हैं। क्लियर है। अब आते हैं यहां पे, जब सेकेंडरी oocyte बाहर आ जाता है ओव्यूलेशन के फलस्वरूप, किससे, graafian follicle से। अब ये मियोसिस सेकेंड करना बाकी है इसको, तो उसी समय उसके अंदर चल रहा होता है मियोसिस सेकेंड, यानी मियोसिस सेकेंड शुरू हो जाता है।
और मियोसिस फर्स्ट जैसे रुका था एक जगह जाकर के, मियोसिस सेकेंड भी एक जगह जाकर के रुक जाता है, लेकिन यहाँ प्रोफेज से आगे बात बढ़ गई रहती है। यानी कह सकते हैं कि अब इस सेकेंडरी oocyte में मियोसिस सेकेंड होता है, मियोसिस सेकेंड होता है और वो प्रक्रिया मियोसिस सेकेंड के मेटाफेज सेकेंड में जाकर के रुक जाती है। रुक जाती है, क्यों रुक जाती है अभी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, क्या लिखा, मियोसिस सेकेंड के मेटाफेज सेकेंड के दौरान अवरुद्ध। कौन सी प्रक्रिया, जो अभी ये मियोसिस सेकेंड शुरू हुआ था, मियोसिस सेकेंड शुरू हुआ था, ठीक, यानी यहाँ लिख सकते हैं ये मियोसिस सेकेंड शुरू हुआ था, मियोसिस सेकेंड, ठीक। ये प्रक्रिया भी मेटाफेज सेकेंड के दौरान रुकी रहती है। संपन्न कब होती है, तो देखिए अगर स्पर्म आता है और फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है तभी ये मियोसिस सेकेंड कंप्लीट होता है और सेकेंडरी oocyte से ovum और सेकेंड पोलर बॉडी का निर्माण होता है। और अगर स्पर्म नहीं आता है, फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया नहीं होती है, तो यहीं पर यह प्रक्रिया रुकी रहती है, सेकेंडरी oocyte वैसे का वैसा ही रहता है और इसी रूप में मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान ये नष्ट होकर के बाहर निकल जाता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि हर बार ovum का निर्माण हो ये ज़रूरी नहीं है, स्पर्म आएगा, फर्टिलाइजेशन होना होगा तभी ovum का निर्माण होगा, नहीं तो प्रक्रिया यहीं तक सेकेंडरी oocyte तक ही रुकी रहेगी और वो सेकेंडरी oocyte नष्ट हो जाएगा। यानी कि ये हम कह सकते हैं कि मान लिया कि स्पर्म आया और फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया संपन्न होने वाली है, तो यहाँ लिख सकते हैं हम, तो फर्टिलाइजेशन के दौरान स्पर्म की ही सहायता से मियोसिस सेकेंड कंप्लीट होता है और सेकेंडरी oocyte से ovum तथा सेकेंड पोलर बॉडी का निर्माण होता है। तो ये है ovum और ये है सेकेंड पोलर बॉडी, ठीक। और ये जो ovum है ये कैसी संरचना है, ये भी एक हेप्लॉयड कोशिका है और यही वो संरचना है जिसके निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, oogenesis यानी अंडजनन कहते हैं। क्लियर? तो ये रहा oogenesis यानी अंडजनन। एक बार फास्ट रिवीजन करते हैं, उसके बाद इस टॉपिक को क्लोज करते हैं। फास्ट रिवीजन के दौरान जो भी मैं बोलूँगा उससे आप चाहें तो वीडियो को बीच बीच में पॉज करके नोट्स बना सकते हैं oogenesis के लिए। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या है कि ovum के निर्माण की प्रक्रिया को कहते हैं oogenesis यानी अंडजनन। शुरुआत कब होती है इस प्रक्रिया की? तो शुरुआत हो जाती है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान ही, यानी जब मादा शिशु अपने माँ के गर्भ के अंदर एक एम्ब्रियो के रूप में रहती है, उसी समय उस एम्ब्रियो के ओवरी में इस प्रक्रिया की शुरुआत हो जाती है। उसके दौरान होता क्या है कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान एम्ब्रियो के प्रत्येक ओवरी में लगभग दो मिलियन oogonia का निर्माण होता है। oogonia ही वो कोशिकाएं हैं जिनमें मियोसिस के फलस्वरूप ovum का निर्माण होगा। और क्या होता है कि जन्म के बाद oogonia का निर्माण फिर से नहीं होता है, यानी वही संख्या फिक्स रहती है जो जन्म के पहले जितनी oogonia बन गई हैं। क्लियर है? यानी कि यहाँ ये जो कोशिकाएं हैं ये सभी की सभी क्या हैं, oogonia. कैसे बनी है? माइटोसिस बार बार हुआ है और वो लगभग दो मिलियन संख्या उनकी हो गई है प्रत्येक ओवरी में। तो ये सभी हैं क्या, oogonia. अब क्या है कि ये oogonia शुरू करती हैं मियोसिस करना, यानी अर्धसूत्री विभाजन करना शुरू ही करती हैं, तभी वो प्रक्रिया रुक जाती है। कहाँ रुक जाती है? मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के दौरान ही वो प्रक्रिया अवरुद्ध हो जाती है। और अब वो कोशिकाएं जो यहाँ तक पहुँच गई हैं, प्रोफेज फर्स्ट तक पहुँच गई हैं मियोसिस फर्स्ट के, वो अब कहलाती हैं प्राइमरी ऊसाइट, जो कि डिप्लॉयड होती हैं। क्लियर? अब प्राइमरी ऊसाइट के चारों तरफ ग्रेनुलोसा सेल्स के लेयर बन जाते हैं और वो संरचना कहलाती है primary follicle. अब इसी अवस्था में उस मादा शिशु का जन्म हो जाता है। ठीक, और जन्म से लेकर के प्यूबर्टी तक, यौनारंभ तक ये प्रक्रिया यहीं रुकी रहती है मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में ही। और इस दौरान क्या होता है कि ये primary follicle अत्यधिक मात्रा में नष्ट होते हैं और अंततः बचे कितने रह जाते हैं, प्यूबर्टी तक यानी यौनारंभ तक जाते जाते इनकी संख्या साठ हज़ार से अस्सी हज़ार ही बची रह जाती है। ठीक, जब प्यूबर्टी आती है, यौनारंभ आता है, जब वो अवस्था आती है, उस समय ग्रेनुलोसा सेल्स के परत और बढ़ जाते हैं और सबसे बाहर की ओर एक और लेयर बन जाता है जिसका नाम है थीका, और यह संरचना तब कहलाती है secondary follicle. क्लियर? अब secondary follicle का ये जो थीका लेयर है ये दो लेयर में विभक्त हो जाता है, थीका एक्सटर्ना और थीका इंटरना, और इसके अंदर एक गुहा बन जाती है, कैविटी बन जाती है जिसे एंट्रम कहते हैं, और अब ये संरचना कहलाती है tertiary follicle. और tertiary follicle के अंदर ही मियोसिस फर्स्ट संपन्न होता है, कंप्लीट होता है, जिसके फलस्वरूप ये जो प्राइमरी ऊसाइट हैं ये परिवर्तित होते हैं, बट जाते हैं सेकेंडरी ऊसाइट और फर्स्ट पोलर बॉडी में। ये दोनों संरचनाएं कैसी हैं, सेकेंडरी ऊसाइट और ये फर्स्ट पोलर बॉडी, ये दोनों हैप्लॉयड संरचनाएं हैं, अगुणित हैं। क्लियर? अब क्या होता है कि ये tertiary follicle परिवर्तित होते हैं graafian follicle में यानी मैच्योर फॉलिकल में, और इस graafian follicle में से उसके अंदर से सेकेंडरी ऊसाइट बाहर निकलता है। हाँ, इसके पहले एक और कि यहाँ जब सेकेंडरी ऊसाइट बन जाता है इसके tertiary follicle के अंदर, तो सेकेंडरी ऊसाइट अपने चारों ओर एक और लेयर संश्लेषित कर लेता है और उस लेयर का नाम है क्या, जोना पेलुसिडा, जो कि नॉन सेलुलर लेयर है, किसी कोशिका से नहीं बना है, एक कह सकते हैं जेली लाइक पदार्थ है जो उसके चारों तरफ आवरण बना करके इकट्ठा हो गया है। ठीक, जो किसके द्वारा बनाया गया है, खुद सेकेंडरी ऊसाइट के द्वारा। क्लियर है। अब क्या है कि tertiary follicle जब मैच्योर फॉलिकल यानी graafian follicle में बदल जाता है तो ये secondary follicle उस graafian follicle के अंदर से बाहर निकलता है और इस प्रक्रिया को कहते हैं ओव्यूलेशन यानी अंडोत्सर्ग। और अब क्या होता है कि ये सेकेंडरी ऊसाइट फिर अब शुरू क्या करता है, मियोसिस सेकेंड शुरू करता है। लेकिन मियोसिस सेकेंड कहाँ जाकर के प्रक्रिया रुक जाती है, यह प्रक्रिया रुक जाती है मियोसिस सेकेंड जो है मेटाफेज सेकेंड के दौरान ही अवरुद्ध हो जाती है, प्रक्रिया रुक जाती है। अब अगर स्पर्म आता है, फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है, तो ये मियोसिस सेकेंड कंप्लीट होता है और जिसके फलस्वरूप ovum और सेकेंड पोलर बॉडी का निर्माण होता है। और दोनों संरचनाएं कैसी हैं, हैप्लॉयड हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि हमेशा ये नहीं होता कि सेकेंडरी ऊसाइट परिवर्तित हो ovum में, ये तभी होगा जब स्पर्म आएंगे और ये फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होगी, नहीं तो ये यहीं पे सेकेंडरी ऊसाइट इसी मेटाफेज सेकेंड में रुकी रहेगी, ये अवरुद्ध रहेगी प्रक्रिया और इसी रूप में ये नष्ट होकर के मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय बाहर निकल जाएगी। ठीक, और जब ovum बन जाता है तो वास्तव में ovum के निर्माण की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, oogenesis कहते हैं। ये प्रक्रिया यहीं पे समाप्त होती है। क्लियर है? एक स्क्रीनशॉट लीजिए। तो ये रहा oogenesis यानी अंडजनन। हो सकता है कि इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा लंबा हो गया होगा, लेकिन इस जटिल प्रक्रिया को आसानी से समझने के लिए ये आवश्यक था। अब अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी आवर्त चक्र को। तो इस वीडियो में फिलहाल यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में मेंस्ट्रुअल साइकिल के डिस्कशन के साथ।